Hello friends, welcome to my channel Secret Chef Kiran, जहां मिलता है स्वाद देश विदेश का। आज हम बनाएंगे Tutti Frutti, जिसमें इस्तेमाल करेंगे तरबूज के छिलके। तो मैं बना रही हूँ इसे एक सीक्रेट के साथ में, जिससे बनेगी ये बिल्कुल बाजार जैसी। तो वीडियो को पूरा देखें। Tutti Frutti बनाने के लिए चाहिए हमें तरबूज के छिलके। सिर्फ इस बात का ध्यान दें कि गूदा थोड़ा मोटा होना चाहिए। आप चाहें तो कच्चा पपीता या फिर सफेद वाला कद्दू ले सकते हैं, जिससे कि पेठा बनाया जाता है। तो अब हम छिलके का पिछला हिस्सा जो कि गहरा हरा होता है उसको निकाल देंगे। अब तरबूज को पहले पतली पतली लेयर में काट रहे हैं इस तरह से। अब हम इनके डाइसेस कट कर लेंगे छोटे छोटे। तो सारे छिलकों के डाइसेस कट कर लिए हैं। डाइसेस का साइज हमें थोड़ा सा बड़ा रखना है, जितनी बड़ी हमें Tutti Frutti चाहिए, क्योंकि शीरे में थोड़ा सा ये सिकुड़ेगा। अब एक कढ़ाई में हमें पानी अच्छे से उबाल लेना है। जब इसमें बॉईल आने लगेगा तब हम ऐड करेंगे तरबूज के डाइसेस। इन्हें हमें हाफ कुक करना है। अब जब तक डाइसेस हाफ कुक हो रहे हैं तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी के लिए मैंने बहुत ही छोटे साइज की कटोरी ली है, जिससे हमें चाहिए दो कटोरी शुगर, यानी कि दो कप शुगर। फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो ग्लास पानी। हमें चाशनी बहुत मोटी नहीं रखनी है, हमें बिल्कुल पतली चाशनी चाहिए। तो डाइसेस अब हल्के ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। हम इन्हें हल्का सा दबा करके भी चेक कर सकते हैं, ये हाफ कुक हो गए हैं। ये देखिए चाशनी रेडी है। चीनी घुलने के बाद हमें सिर्फ 10 मिनट ही कुक करना है और चाशनी रेडी हो जाएगी। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं डाइसेस। अब बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है इस रेसिपी का। मैं ऐड कर रही हूँ एक टेबलस्पून फिटकिरी, यानी कि एलम। इससे क्या होगा, शुगर के क्रिस्टल नहीं बनेंगे। आप कभी-कभी देखते होंगे कि कई बार चीनी सूख करके ऊपर से जम जाती है और एक लेयर बना लेती है, तो ऐसा कभी नहीं होगा फिटकिरी डालने से। और ये लीजिए, ये अच्छे से पक गए हैं। अब मैंने सभी डाइसेस को तीन पार्ट में अलग-अलग तीन कटोरियों में निकाल लिया है, क्योंकि हम बनाएंगे थ्री कलर के Tutti Frutti. आप इनके कलर से अंदाजा लगा सकते हैं ये कुक हुए हैं या नहीं। ये देखिए बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं।
अब मैं एक बाउल के डाइसेस में ऐड कर रही हूँ ग्रीन कलर। अब दूसरी बाउल में ऐड कर रही हूँ मैं थोड़ा सा रेड कलर। ये फूड कलर हैं जो मार्केट में अवेलेबल होते हैं इजीली। लास्ट वाले को मैं कलर दे रही हूँ येलो। अब कलर को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसी तरह कलर चाशनी में हम इन्हें कम से कम एक घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से कलर और शुगर सिरप एब्जॉर्ब कर ले। अब एक घंटे के बाद मैंने Tutti Frutti से शुगर सिरप को अलग कर दिया है। अच्छे से छान करके मैं इन्हें अलग एक टिश्यू पेपर लगी हुई प्लेट में इस तरह से फैला दूंगी। अब इसी तरह बाकी टूटी फ्रूटीज को भी मैंने छान लिया है और शुगर सिरप अलग कर दिया है। मैंने इन्हें टिश्यू पेपर में इसलिए फैलाया है ताकि एक्स्ट्रा शुगर सिरप ये एब्जॉर्ब कर ले। अब हमें इसे इन्हीं तरह लगभग एक दिन के लिए पंखे के नीचे सूखने रख देना है। अब ये जो कलर शुगर सिरप बच गए हैं, आप इनसे कोई नई मिठाई या फिर बहुत ही टेस्टी टेस्टी शरबत की रेसिपीज भी बना सकते हैं दोस्तों। तो इन्हें फेंके नहीं और फ्रिज में स्टोर कर दें। तो ये देखिए एक दिन के बाद Tutti Frutti का हाल। तो लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी, कोई कहेगा कि इसे हमने घर पे बनाया है। तो है ना कितनी यूजफुल वीडियो। अब आप तरबूज के छिलके कभी नहीं फेंकेंगे। तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.